जिन्दगी में किसी से अपनी तुलना मत करो जिसे चांद और सूरज की तुलना किसी से नहीं की जा सकती है क्योंकि यह अपने समय पर ही चमकते हैं भार में गई दुनिया अपने दम पर जीना सीख दोस्तो जितने बरे आपके सपने होंगे न उतने ही जैदा लोग आएंगे आपको रोकने के लिए उतने ही जैदा लोग आपको अपने चुने हुए रास्ते से भटकाने की कोशिस करेंगे वह पूरी कोशिस करेंगे आपकी हिमत तोरने की इसके लिए वह अलंग अलंग तरीके अजमाएंगे कोई आपका दोस्त बन कर आएगा तो कोई दूस्मन के रूम में आपके सामने होगा कोई आपको डाट डपट कर रोकने की कोशिस करेगा तो कोई आपको इमोशन्स के साथ खेल कर आपको कमजोर करेगा कोई आपको बहुत पैर से समझाएगा तो कोई आपको ताने मार कर आगे बढ़ने से रोकेगा लेकिन अंत में इन सब का मक्सद देखी होगा किसी तरह आपको अपने लक्ष से हटाना आपको हिमाद दोर देगा आपको इतना कमजोर बना देगा कि अंत में हारकर आप भी उसी भीर का हिसा बन जाए और फिर भी आप वही करने लगे जो लोग चाहते हैं लेकिन अगर आप सच में कुछ बदलना चाहते हो अगर आप सच में लाइप में एक मुकाम हासिल करना चाहते हो आप अपनी लाइप में कहीं कुछ ऐसा है जिसे करना आपके लिए बहुत जोड़ी है जिसके होने से आपकी लाइप को एक नई दिसा मिल सकती है तो फिर आपको खुझ से ये कहना होगा कि दुनिया गई भार में, लोग गए भार में आपको इस दुनिया के परती, अंदे और बहरे बनना होगा आपने उस मेड़क की कहानी सुनी होगी जो बहुत मुश्कुले, रहने के बाद आखिरकार खंबे के ऊफर चटकर विजेता बन ही जाता है नीचे से उसके साथी चिलाते रह जाते हैं, कि ये संभव नहीं है आज तक ऐसा कोई नहीं कर पाया, लेकिन उस पर कोई असर नहीं होता है उसकी नजर सिर्फ और सिर्फ खंबे की चोटी पर थी नीचे खरे लोगों की तरफ उसने देखा भी नहीं, क्योंकि वह बहरा था इसलिए लोगों की नग करादमक बाते उसके कामत तक कोची ही नहीं आखिरकार उसने वहाँ पहुचकर ही दम लिया और साबित कर दिया कि ये ना मुझी नहीं था इसी तरह से आपको ये समझना होगा कि आप जितना जादा आगे बढ़ने की कोशिस करेंगे लोग आपको उतना ही जादा पीचे धखनने की कोशिस करेंगे अब ये आपको डिपेट करता है कि आप कब तक अपनी सोच को लेकर अपने सपनों को लेकर अरे राते हैं जिस पल से आपने लोगों को देखना और सुनना सुरू कर दिया आप कमजोर परने लगेंगे और लोग अपने मकसद में कम्याब हो जाएंगे इसलिए आपको लगना होगा आपको अपनी सोच को मजबूत करना होगा आपको अपनी एवेलिटिश को बढ़ाना होगा आपको अपनी मकसद को हमेशा याद रखना होगा और हर कदम अपने गोल की तरफ बढ़ाना होगा इस रास्ते में बहुत सारे लोग आपके खिलाप जाएंगे बहुत सारे लोग आपके दुस्वन बनेंगे लोग आपको पागलपन, सन्की और ना जाने क्या क्या कहेंगे लेकिन जब लोग आपको पागलपन और सन्की कहने लगे तो जमन जाना हम सही ट्रेक पर हैं क्योंकि इतियास ऐसे पागल और संकियों से भरा परा ही हैं जिन्हों ने अपने पागलपन और संकी में इस पूरी दुनिया का इतियासिक पलट दिया लाइट, एरोपलेन, टेलीफोन यहां तक कि इंसान अगर चान तक पहुचा है तो इसी संकी इसी पागलपन की बज़ा से पहुचा है महत्मा गांधी ने एक बार कहा था लोग पहले आपको नजर अंदाज करेंगे फिर आप पर हसेंगे फिर आपको बिरोध करेंगे और अंत में जब आप जित जाओगे तो फिर वही लोग आपके पीछे-पीछे चलना सुरू कर देंगे इसलिए दोस्तों अपने सपनों को हकिकत में बदलने का सपर आज ही शुरू कर दिजिए इस जबाने की परवा छोड़ दो अपने कदमों को आगे बढ़ने दो और हासिल करनो अपनी मंजील दुनिया अपने आप आपके पैरों के निसान देखकर आपके पीछे इसमास करना आपbudर दोस्तों अपने